जी प्रिया जी आज मत प्रदेश में MPPSC टॉपर हुई हैं क्या कहना चाहेंगी सब बहुत खुशी हो रही है बहुत अच्छा लग रहा है कि जो most awaited result है वो positive आया है और बहुत अच्छे से positive आया है अच्छी rank के साथ आया है तो बहुत अच्छी feeling है सब बहुत कुश है family members बहुत कुश है तो अच्छा लग रहा है जब देर राथ रियल्ट आया तब मुश्ली लोग सो जाते हैं आपको कैसे पता चला कि आप रहेंग पर आया हुआ फिर मैंने PDF चेकी रिजल्ट चेक किया दो तीन बार चेक किया रोल लंबर चेक किया फिर भरोसा हुआ कि नहीं रिजल्ट आ गया है बहुत अच्छा रिजल्ट आया है फिर parents भी सो रहे थे तो फिर उनको जगाया उनको न्यू शेयर की उनसे और थोड़ा emotional moment भी था वो तो बहुत खुश थे तर कोई नहीं सोया रहत में किसको देना चाहेंगी श्रेब बहुत लोगों का श्रे है सबसे पहले माता-पिता का श्रे है उन्होंने शुरू से ही बहुत support किया है इस field को लेकर के मेरी पढ़ाई को लेके बहुत इंकरेच किया है मुझे उसके लावा सार टीचर्स जिन्होंने मुझे केजी वन से लेकर पढ़ाया है सरसुती शीशुमंदिर के सिक्षक सारे और सभी जवह नवदे विद्याले के सिक्षक और इसके बाद जो भी कॉलेज में जो भी कॉलेज में जित्ते भी टीचर्स रहे हैं उनका सपोर्ट उनका इंकरेजमेंट वो सब मैं कहूंगी कि उन सब भी को श्रेय जाता है उसके अलावा मेरे पूरे फ्रेंड्स जिन्होंने मुझे मोटिवेट करके रखा है लंबी समय तक जो भी स्ट्रेस होता था कभी डीमोटिवेशन जैसा फील होता था तो उन्होंने मुझे बिल्कुल इंकरेज किया है आगे बढ़ने के लिए आज की वहां को क्या सफलता मिली है यूद को क्या संदेश देना चाहेंगी यूद को संदेश मेरा यही है कि डिस्ट्रेक्ट नहीं होना है क्योंकि अभी जो हम देख रहे हैं सोशल मीडिया का दौर है तो उसमें बहुत सारे डिस्ट्रेक्शन है आपको अपनी स्ट्रेंग्ट फाइंड करनी है जो भी आप जिस भी फील्ड में आप अच्छे हैं उसको आपको रिकर्णाइज करना है और उसमें आगे बढ़ना है और आगे बढ़ने के लिए जितने भी चैलेंजिस आप उवरकाम बिलकुल कर सकते हैं अगर आप खुद आपके खुद की महनत हो भगवान का आशिरवाद हो ये सब कुछ बहुत जरूरी है तो एक सही दिशा पकड़नी बहुत जरूरी है तो आप जिस भी फील्ड की तरफ आप आगे बढ़ें तो उसमें महनत करते रहें और उसमें आपको सफलता जरूर मिलेगी